Shree Shivay नमस्तुभ्यम। 2024 धनतेरस के दिन मंगलवार हो रहा है। आप सभी को भूलकर भी राहु, शनि और यह जो केतु से संबंधित चीज़ें हैं जो आपके जीवन में अशुभ प्रभाव डालती है, खरीदने से बचना चाहिए। मात्र यह एक चीज़ अगर आप खरीद लेते हैं तो जीवन में आप सब कुछ प्राप्त कर लेते हैं। आपका पैसा रोग, कर्ज, दवाई में नहीं जाएगा और साल भर धन धान्य की वर्षा होगी। सबसे पहले जान लेते हैं धनतेरस 2024 में कब है, उसके बाद आपको संपूर्ण और श्रेष्ठतम तरीके से जानकारी मिलेगी। गुरुजी जो पूजन की वस्तु बताते हैं उसमें से एक वस्तु ऐसी है धनतेरस से पहले आप सभी या धनतेरस के दिन खरीद कर शाम को प्रदोष काल में उससे पूजा कर लेते हैं ना, तो यकीन मानिए आपका भाग्य बदल जाता है। उदय तिथि अनुसार 2024 में मंगलवार 29 अक्टूबर को धनतेरस का पावन पर्व मनाया जा रहा है। इस दिन भगवान धनवंतरी देवता कुबेर जी महाराज का पूजन, माँ लक्ष्मी श्री गणेश जी का पूजन किया जाता है और साथ ही जो धनवंतरी देवता है वह आरोग्य के देवता माने जाते हैं, रोग से मुक्ति के देवता माने जाते हैं और उनका ही आज जन्म हुआ था, ऐसा शास्त्र प्रमाण कहता है। त्रयोदशी तिथि अर्थात धनतेरस की तिथि शुरू होगी 29 अक्टूबर सुबह दस बजकर इकतीस मिनट के आसपास और त्रयोदशी तिथि समापन की ओर होगी इकतीस तीस अक्टूबर दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट के आसपास। ठीक है जी, स्क्रीन पर भी मैंने दिया हुआ है, तो आप सभी इस चीज़ को नोट डाउन करते हुए चलिएगा। अब धनतेरस के दिन पूजा का जो सबसे अच्छा समय बन रहा है वह जिसे अभिजीत मुहूर्त के रूप में जाना जाएगा, वह इस समय अगर आप खरीदारी करते हैं तो श्रेष्ठतम स्वरूप में इसे कहा जाता है। 29 अक्टूबर के दिन अभिजीत मुहूर्त दोपहर में ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से बारह बजकर सत्ताईस मिनट के आसपास हो रहा है। इस समय कोई नई वस्तु लाकर घर पर रख लेते हैं तो भाग्य खुल जाते हैं। शाम को प्रदोष काल अर्थात गोधूली बेला का पूजा का शुभ समय जो कि अपने आप में सर्वश्रेष्ठ होता है, वह एक घंटे बयालीस मिनट के आसपास हमें प्राप्त हो रहा है। तो उनतीस अक्टूबर को शाम को छः बजकर इकतीस मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट के आसपास शाम की पूजा का समय मिल रहा है। इस इस समय दीपदान और सभी देवी देवताओं का पूजन आपके भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर सकता है। साथ ही धनतेरस के दिन आप सभी को बताते हुए चलो, सुबह के समय में भी बहुत सुंदर दुर्लभ संयोग, स्थिर लग्न इत्यादि त्रिपुष्कर योग का निर्माण हो रहा है। तो आप सभी 29 अक्टूबर के दिन इस समय कोई श्रेष्ठ कार्य करते हैं तो अद्भुत फलों की प्राप्ति होती है। धनतेरस के दिन आप सभी सुबह खरीदारी या कोई श्रेष्ठ कार्य करने के लिए छः बजकर इकतीस मिनट से पूर्ण रूप से चुन सकते हैं, श्रेष्ठ समय हो रहा है। और यह जो है विशेष तौर पर दस बजकर इकतीस मिनट के आसपास हमें प्राप्त हो रहा है। त्रिपुष्कर योग अपने आप में धनतेरस के दिन पड़ना बहुत शुभ है, पूरे दिन भर में व्याप्त है कहने का अर्थ है। तो इस तरह से आपको शुभ मुहूर्त शुभ समय में ही कार्यों को पूर्ण करना है और अपने भाग्य की रेखाओं को प्रबल करना है। अब जानते हैं आप सभी को कौन सी सबसे पहले वस्तु खरीदनी है। जैसे कि गुरुजी ने हमें धनतेरस की पूजा विधि भी बताई है, उसके अनुसार आपको कैसे पूजन करना है इसका वीडियो मैं बनाने का प्रयत्न कर रही हूँ। इन दिनों उसी काम में हूँ, तो उसे जल्द ही प्रिया जो है मैं पब्लिक करूँगी, आपके लिए लाऊँगी। तो उसमें गुरुजी ने कह रखा है जो सबसे प्रिय हमें वस्तु है वह है अमरबेल। अमरबेल जो है गुरुजी ने कहा है पूजा की सामग्री में, धनतेरस की पूजा में आपको जरूर रखनी है। सात अमरबेल के टुकड़े। अमरबेल जो है किसी भी झाड़ी इत्यादि में मिल जाती है। कहा जाता है अमरबेल का सेवन करने से रोग कटते हैं। और अमरबेल को जब पूजा के बाद जब सात टुकड़े अपने पूजा स्थल पर आप रखेंगे, माँ भगवती अर्थात माँ लक्ष्मी को चढ़ाएंगे, भगवान कुबेर भंडारी को चढ़ाएंगे और धन्वंतरी देवता श्री गणेश जी महाराज को आप पूजन में समर्पित करेंगे। और नियमित रूप से आप इसे पाँच दिनों की पंच दिवसीय पूजा में प्रयोग लेंगे अमरबेल के टुकड़ों को। तो फिर बाद में जब पूजा समाप्त हो जाए अपने घर की तिजोरी में इसे रख देंगे तो यकीन मानिए आपके भाग्य इतने बदलेंगे, साल भर आप चमत्कार देखेंगे। घर में धन धान्य की कमी नहीं होगी, रोग दोष कष्ट संकट पीड़ा से मुक्ति मिल जाएगी। आप सभी को अमरबेल के टुकड़े ज़्यादा भी ला सकते हैं, परंतु गुरुजी ने कम से कम सात टुकड़े पूजा में प्रयोग करने के लिए कहा है। तो अमरबेल के सात टुकड़े आप लाकर धनतेरस के दिन या धनतेरस से पहले जरूर से घर में रख लेने हैं। ऐसा करने से धन्वंतरी देवता माँ लक्ष्मी और कुबेर भंडारी प्रसन्न होते हैं और कुबेर जी महाराज की कृपा से घर में किसी चीज़ की कमी नहीं होती। कहीं पैसा नहीं लगता अमरबेल खरीदने में। कहीं भी जो है स्थान पर जाइए, वहाँ आप देखेंगे कि अमरबेल जो है एक बार लग जाती है, नाम से ही स्पष्ट है अमरबेल, अर्थात जो कि अपने आप में अजर अमर है, एक बार कहीं पर लग जाती है, कहीं घर में अपना स्थान रखती है तो इतना इसका सुंदर प्रभाव होता है कि जिसकी गणना कर पाना कठिन है। तो अमरबेल के आपको सात टुकड़े रखने हैं, लेने हैं और इसे धनतेरस के दिन या उससे पहले घर पर लाकर रख लेना है। साथ ही गुरुजी ने कहा है आपको धनतेरस की पूजा में सात कमल कट्टे भी प्रयोग में लेने हैं। तो धनतेरस के दिन आप सुबह जो है पूजा में समय के अनुसार लेकर आइए और अभिजीत मुहूर्त में लेकर आइए या पहले भी लाकर आप किसी अच्छे श्रेष्ठ दिन में कमल गट्टे ज़्यादा से ज़्यादा घर पर लाकर आप रख सकते हैं। इसका सुंदर परिणाम मिलता है और इसे पूजा में प्रयोग में लेते हैं तो कहना ही क्या। इस दिन आप हल्दी, जो कि माँ लक्ष्मी की साक्षात स्वरूपा कही जाती है, आप सभी को इस दिन हल्दी जो है पूजा में प्रयोग लेने के लिए ज़रूर से घर लेकर आनी है। इसके अलावा पूजा की जो अन्य सामग्री होती है वह तो आपको प्रयोग में लेनी ही है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है इन चीज़ों को घर लाएं और अपने भाग्य की रेखाओं को प्रबल करें। इसके साथ साथ कई चीज़ें इस दिन खरीदी जा सकती हैं, वह मैं बताने से पहले आपको बताते हुए चलूँ, कभी भी आप सभी को राहु, शनि और केतु से संबंधित इन चीज़ों को घर में खरीदने से बचना चाहिए। वह वस्तु है सबसे पहले जूता, जो काला जूता होता है, जो चमड़े की वस्तु होती है, बेल्ट हो गई, छाता हो गई, या चमड़े से बने हुए पर्स हो गए, या कोई सी जो है चमड़े से बनी हुई वस्तु हो गई, उन्हें आपको धनतेरस के दिन नहीं खरीदना है। काले रंग के या कोई भी इस तरह की जो अपशिष्ट वस्तु कही, जो शास्त्रों में निषेध कही गई है, उसमें आता है स्थान कांच, राहु से संबंध रखता है। कांच की वस्तुएं भी घर पर आप खरीदने से बचें, यह श्रेष्ठ और शुभ नहीं माना जाता। धनतेरस के दिन आप इन्हें प्रयोग में लेते हैं तो पहले खरीद लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, खरीदारी करना बहुत अच्छी बात है, भगवान ने आपको योग्य बना रखा है। परंतु धनतेरस के दिन आपको जूते, चप्पल, लोहे से संबंधित वस्तु, मंगलवार का दिन है, लोहे से संबंधित वस्तु, कांच से संबंधित वस्तु भी आप सभी ना खरीदें, इस बात का ध्यान रखें। और इन चीज़ों का भी ध्यान रखें कि आपको लोहे से संबंधित जैसे चाकू, छुरी पहले से खरीद कर चीज़ें घर में रखें अच्छे दिन बार को, परंतु आपको इन चीज़ों को जो है धनतेरस के दिन घर में नहीं खरीदना है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें, तभी आपका व्रत उपवास सफल होगा और आपके जीवन में खुशियों के भंडार बनेंगे। देखिए, कहने को यह बात है, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, कई लोग इसे नज़रअंदाज भी करते हैं और जीवन भर जो है कहीं ना कहीं दुख पाते हैं, परंतु साधारण सरल तरीके से आजकल जो यंग जनरेशन है वह चीज़ों को मानती है, समझती है और बड़े प्रेम पूर्वक इन चीज़ों को खरीदती हैं, तो परिणाम अद्भुत मिलता है। तो सबसे सुंदर अवस्था में आप इस दिन झाड़ू खरीदिएगा। झाड़ू भी आप प्लास्टिक की नहीं, सिर्फ जो पहले से जो चलती आ रही चीज़ें हैं ना, प्लास्टिक तो आजकल हो गया है, परंतु प्लास्टिक की पूजा में रखना ज़्यादा शुभ नहीं माना जाता। झाड़ू धनतेरस के दिन आप झाड़ू खरीदिए। झाड़ू आपको जो है बांस की बनी हुई या जैसी भी है, जिस भी स्वरूप में है, परंतु प्लास्टिक आप अवॉइड कीजिएगा, प्लास्टिक की जो है शुभ नहीं मानी जाती। तो आप सभी को विशेष तौर पर जो लक, जो झाड़ू होती है वह खरीद कर लानी है और उसे जो है अपने धनतेरस की पूजा में सम्मिलित करना है। ऐसा करने से धन धान्य में तो वृद्धि होती ही है, साथ ही रोग दोष कष्ट संकट पीड़ाओं से भी मुक्ति मिलना आरंभ हो जाती है। तो आप सभी को आवश्यक रूप से झाड़ू खरीद कर लानी है धनतेरस शुभ समय में और उसे आपको पूजा स्थल पर रखनी है। उसमें रोली, चंदन, मोली, अक्षत वगैरह सारी चीज़ें छिड़काव के स्वरूप में करनी है और दीपावली की पूजा के बाद उसे आप सभी प्रयोग में ले लीजिएगा। परंतु ध्यान रहे, पुरानी झाड़ू को आपको धनतेरस हो या इन पंच दिवसों में किसी भी स्वरूप में घर से बाहर नहीं फेंकना है। झाड़ू फेंकना अशुभता के रूप में जाना जाता है।
इन पाँच दिनों में, क्योंकि यह साक्षात माँ लक्ष्मी की स्वरूपा हैं। आप सभी को धनतेरस की पूजा शुरू करने से पहले ही आपको इन दिनों खूब अच्छी साफ सफाई करनी है। पुरानी टूटी फूटी झाड़ू धनतेरस से पहले पहले, दिवाली शुरू होने से पहले पहले ही घर से बाहर फेंक दीजिए। घर पर अच्छा रंग रोगन करें। यह हिंदू धर्म का सबसे बड़ा पावन पर्व माना जाता है। इस महीने धरती पर माँ लक्ष्मी, श्री नारायण और सभी देवी देवता भ्रमण के लिए आते हैं और खुशियों के भंडार भरते हैं। घर पर जिन दरवाज़ों से आवाज़ आती है, वास्तु के हिसाब से वह जो है घर का सभी तरह से माहौल ख़राब करने वाले होते हैं। तो घर के दरवाज़ों पर आवाज़ ना आने पाए, इसके लिए घर के दरवाज़ों पर तेल इत्यादि लगाएं और रंग रोगन की प्रक्रिया करें। घर के मुख्य दरवाजे को खूब सुंदर सुसज्जित करें। घर पर जो पहले से पुराने कपड़े हैं उन्हें निकालें, प्रेस कर कर किसी गरीब धोकर ज़रूरतमंद व्यक्ति को दे ताकि उनके काम आए। घर पर झाड़ू पोछा सुंदर स्वरूप में इतना सुसज्जित करें कि आपका छोटा सा घर महल के समान विदित हो। और खूब दीपदान करने के लिए तैयार हो जाइए। मिट्टी के खूब सारे दिए, मिट्टी के बर्तन, धनिया इत्यादि खरीदना, शंख खरीदना, माता लक्ष्मी से जुड़ी हुई लाल रंग के वस्त्र सी और सीप खरीदना, जो माता लक्ष्मी से संबंधित जो भी चीज़ें होती है, शंख इत्यादि, वह शुभ फलों की प्राप्ति में सहायक होती है। तो आप सभी को इस महीने धनतेरस से पहले पहले या धनतेरस के दिन इन वस्तुओं को खरीद कर घर पर लाकर स्थापित करना है। आप देखिए चमत्कार कैसे होता है, रोग दोष संकट कष्ट पीड़ाओं से कैसे आपको मुक्ति मिलती है। हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट कर्ज में जीवन चल रहा है, तो इन दिनों का लाभ उठाएं और भाग्य की रेखाओं को प्रबल करें। धनतेरस शुरू होने से पहले ही घर को साफ सुथरा करें। घर में पड़ी हुई जो खाट इत्यादि है जो काम में नहीं आती, छत में कई बार कई लोग लालचवश घर से उठाते हैं सामान और छत में रख देते हैं, ऐसा सही नहीं है। पूरे घर की सफाई का शास्त्र विधान कहता है, तो आपको अच्छी तरह से रंग रोगन करके छत की भी सफाई करनी है। घर में जाले लग, ना लगने पाए इस बात का ध्यान रखें। और जो खराब पड़ी जो घड़ी है या खराब पड़ी कोई भी वस्तु है, घर के मंदिर में जो भगवान जी के अपशिष्ट वस्तु है, जैसे उनकी पोशाक खराब हो गई है, फूल पत्ती, जाले, मार्चिस, रुई बत्ती या जो भी चीज़ें हैं भगवान जी से संबंधित जो खराब हो गई हैं, धूमिल हो गई हैं, उन्हें भी आपको विसर्जित कर देना चाहिए। यह पावन पर्व सबसे अधिक जाना जाता है साफ सफाई, रंग रोगन और खूब सुंदर अवस्था में खुद को और घर की साफ सफाई के लिए। तो जितना संभव हो प्रभु की आराधना के लिए इस महीने का लाभ उठाएं और अपना जीवन भगवान को समर्पित करें। फिर देखिए कैसा भाग्य बदलता है। जय श्री राधे, हर हर महादेव।